आप लोग पुरा दस-दस केम जीत के आए हो, यह तो होता रहता है इसरा यह भई, देश आप लोगों को देख रहा है मना सोचा मिल्डू को सबको अबसकार दोस्तों, दोस्तों देखा जाए इंडिया वर्ल्ल कप फाइनल हार गया हाला कि यह काफी धुगबरी बात है, और देखा जाए करोणो भारतियों का दिल भी तूड़ गया लोगों की आखे नम थी, लेकिन इसके बाद एक ऐसी सरमसार घटना हो गई जिसको जानने के बाद वाकई में काफी देश वासियों का सर भी सरम से चुग गया क्योंकि इसी बीच खेल में के बाद एक ट्रेंड चलने लगा पनौती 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 यानि कि हमारे देश के प्रधान मंत्री नरेन मोदी को कुछ लोग पनौती पनौती बोलने लग गए तो ये कहां तक के सच है कमेंट में हमें चरूर बताईएगा लेकिन दोस्तो इसके बाद प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने एक ऐसा कारनामा कर दिया जिसको देखने के बाद जो लोग उनको पनौती बोल ले थे उनके मौ में तो एक जोरदार थपड़ पढ़ी चुका है और साथ ही देखा जाए दोस्तो इसकी चर्चा अब पाकिस्तान में भी होने लग गई है वहाँ देखा जाए हर तरफ नरेन मोदी की तो तारीफ हो ही रही है और साथ ही देखा जाए पाकिस्तान की जो आम जन्ता है वो अपने देश की सरकार और अपने देश के बड़े ब performance की appreciation पे जो उस एरिया के CM है उन्होंने शामी के विलेज है सहासपूर अम्रोहा में ये विलेज है और वहां पे शामी के नाम से पूरा stadium बनाने की application डालती है, so this is how we appreciate our heroes and this is how we uplift our heroes how important is this factor? मैं अगर ये सोचते हूं कि जहां-जहां हमारे लड़कों ने performances की, world stage पे ऐसी performances आई, अगर उनका ये सोच के उनके इलाकों में stadium बना दिया जाते तो आज हमारे पास कितने सारे stadiums होते हैं? बिल्कुल ये भी होना चाहिए हमारे जो वर्ल-class players बोड़ी बड़ी-बड़ी performances दी बिल्कुल सही बाद आप ने की, stadium नहीं तो at least उनके stands ओने चाहिए थे मुझे नहीं बता मुशी भई का मुल्तान में है के नहीं है आपको बता होगा है जैसे Ciclain उष्था का नाम कहीं भी आपको नजर नहीं आएगा तो उसका अपने लहूर में नाम नहीं है, क्राफी स्टेडियूम में तो स्टेडियूम तो कहीं रहा है बनाना है तो हम वही कहले डिस्रिस्पेक्ट बहुत है, उसने अभी शामी अभी केल रहा है, और इस इतनी परफॉर्मस तो कभी नहीं दी उसने, लिगे उसके बावजी कोई मस्ता नहीं है राब जीट दुबारा से आप अपने मिशिन बेजोगा अपलोग पूरा दस-दस केम जीत के आए हो, यह तो होता रहता है, शुक्या रहता है, भी देश आप लोगों को देख रहा है, हाँ हाँ हाँ, माना सोचा मिन लूकर सबको, हाँ होता है, का ड़तती है लेकिन, का बापो, घेलो न परदो, हमिये, तो तो पहत अच्छा किया इस बाद, तुथु तो गुजरादी बोलतो हो इस ने, फोड़ दोड़ु हो, तरदो घर चाई, तो आप लोग बहुत अच्छी मेनद की है चलिया होता है है होता रहता है और साथ को एक दूसरों को जड़ा होसला बुलंद करते चलिये और जब आप लोग फ्री होगे कभी दिली आएंगे तो बैठोंगा आप लोगों साथ तो दोस्तों आपकी क्या राह है ये वीडियो देखने के बाद क्या आपको अभी भी लगता है कि प्रधान मंत्री नरेन मोदी को स्टेडियम नहीं जाना चाहिए था मैज देखने के लिए क्या वाकई में खेल में भी राजनीती गुष्यडदी सही है क्या वाकई में क्या लोग मैज देख रहे थे क्या वो सब भी पनौती थे ऐसा नहीं होता जीत हार लगी होती है लेकिन इन सब के बावजूद भी देखा जाए दोस्तों जिंदगी यहीं नहीं रुकती आज नहीं तो कल नहीं तो परसो गाड़ी चलती रहेगी इस बार वर्ड का भारे तो क्य हो गया अगली बार वर्ड कप फिर मौका मिलेगा अगली बार भी हम लोग वर्ड कप जीज सकते हैं वैसे आपकी क्या राह है इस वीडियो को देखने के बाद कमेंट में हमें जरूर बताए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब क हम आपके लिए ऐसी वीडियो बनाते रहेंगे मिलते हम आप तक दी वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार बाइब बाइब